नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने mannu bhandari के जीवन और उनकी साहित्यिक कृतियों से संबंधित बातें की थी। आज हम उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण और सबसे चर्चित उपन्यास आपका बंटी की बात करने वाले हैं। आपका बंटी एक ऐसी कालजयी उपन्यास है। कालजयी इसलिए कि आज भी हमारे समाज में यह कहानी हर जगह आपको दिखाई देगी। यह कथा आज के समाज को संदर्भित करते हुए आपको प्रतीत होगी। यह कहा जा सकता है कि इसे हिंदी साहित्य की एक मूल्यवान उपलब्धि के रूप में हम देख सकते हैं। इस उपन्यास की सबसे बड़ी जो विशेष बात है यह यह है कि जो एक बच्चा उसकी निगाहों से घायल होती संवेदनाओं का इसमें बेहद ही मार्मिक तरीके से चित्रण किया गया है, जिसमें आज का जो आधुनिक परिवेश है जहां पर संबंध विच्छेद हो रहे हैं और खासकर जो मध्यम वर्गीय परिवार में एक ऐसी दुनिया रची जा रही है, एक ऐसी दुनिया का निर्माण हो रहा है जहां पर बच्चे अपनी दुनिया से अलग बन रहे हैं और धीरे-धीरे वह एक दुस्वप्न की तरफ बढ़ जा रहे हैं। आखिर इसमें गलती किसकी है? ये इस कथा की पड़ताल है जिसमें आप सभी पाठकों को यह बात सोचना होगा। सभी एक दूसरे से ऐसे उलझे हुए हैं। ये उलझन क्या है? एक पारिवारिक त्रासदी से उपजी हुई स्थितियां हैं जो धीरे-धीरे यातना में बदल जाती है। जब आप किसी से विवाह करते हैं सफल जीवन के लिए और वह एक दिन यातना बन जाती है, तो कहना यहाँ पर मुश्किल है कि यह कहानी जो बालक बंटी है उसकी है या फिर उसकी माँ शकुन की है। आइए इस उपन्यास में हम कथा की तरफ बढ़ेंगे तो यह बात हमें समझ में आएगा। बंटी केवल उपन्यास नहीं बल्कि आज का जो हमारा समाज है और उन समाज का जो एक विघटन हो रहा है, जो पारिवारिक मूल्यों में गिरावट आ रही है, जो रिश्तों का ताना बाना टूट रहा है, ये उसी बंटी की कहानी है। एक ऐसा बालक जो इस आधुनिक परिवेश में एकल परिवार की जो त्रासदी है उसके बीच बढ़ रहा है, उसका पालन पोषण हो रहा है। वो भिन्न भिन्न भावुकताओं से अनभिज्ञ है और इस उपन्यास में भी उसी महत्वाकांक्षी स्त्री शकुन की बात होगी जो उसकी माँ है। डॉक्टर जोशी जैसे गंभीर व्यक्तित्व एवं अजय जैसे अहम पोषित सामंती मानसिकता वाले चरित्र इस उपन्यास में आपको सजीव दिखाई देंगे। ये आपके आसपास भी ऐसे चरित्र विद्यमान हो सकते हैं।
आइए इस उपन्यास के प्रमुख पात्रों की बात करते हैं। इस उपन्यास में बहुत कम पात्र हैं, उनमें जो सबसे प्रमुख पात्र हैं वह बंटी। यही है मुख्य बाल पात्र, जो एक माता पिता के होने के बावजूद अनाथ की भांति जीवन व्यतीत करता है। इसे यह चयन करना पड़ता है किसी एक का, तो ऐसी दुविधा किसी के सामने ना आए। शकुन, बंटी की माँ और कॉलेज की प्रिंसिपल, आधुनिक और स्वतंत्र विचार की स्त्री है, जिसके माध्यम से कहानी आगे बढ़ती है। अजय, बंटी का पिता, एक अहम पोषित व्यक्ति कहा जा सकता है। वकील चाचा, शकुन और अजय का वकील, जो प्रायः बंटी के लिए उसके पापा की खबर लाया करते हैं और उनके द्वारा भेजे गए खिलौने भी। शायद आपने ऐसी कई फिल्में देखी होंगी, ऐसी अनगिनत कहानियां भी पढ़ी होंगी, पर आपका बंटी की बात ही अलग है। अगले जो पात्र हैं वह फूफी, शकुन की सेविका जो अजय से घृणा करती है। डॉक्टर जोशी, जिससे शकुन तलाक के बाद विवाह करती है। अमी और जो डॉक्टर जोशी के बच्चे हैं, और अतिरिक्त पात्र के रूप में मीरा माली है। इन्हीं पात्रों के मध्य पूरी कहानी की संरचना बनती है, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण पात्र होते हैं यहाँ पर वो है आपका बंटी और शकुन। शकुन के जीवन का सत्य यही है कि स्त्री की जायज जो महत्वाकांक्षा और आत्मनिर्भरता पुरुष के लिए चुनौती है। नतीजा यह होता है कि दाम्पत्य जीवन में एक तनाव आ जाता है और यह तनाव धीरे धीरे अलगाव तक पहुंच जाता है। यह शकुन का नहीं, समाज में निरंतर अपनी जगह बनाती, फैलाती, अपना कद बढ़ाती एक नई स्त्री का भी सत्य है। इस महत्वाकांक्षा के बिंदु पे वो पारिवारिक मूल्यों को भूल जा रहे हैं और उसकी वजह से जो आने वाली पीढ़ी है वो भुगतान कर रही है। इसके भिन्न भिन्न मायने हो सकते हैं। इसी द्वंद्व को और इन पति पत्नी के मध्य का जो एक द्वंद्व है उसके बीच पीसा जा रहा है तो बंटी, जो नितांत निर्दोष है, निरीह है और असुरक्षित माहौल में पल बढ़ रहा है। आखिर उसकी चेतना में कौन सा विकास होगा? और इसी चेतना, इस बालमन की जो चेतना है, जो आधुनिक समाज में पल बढ़ रहा है, उसी चेतना को समझा कथाकार manu bhandari ने और इसी बाल मनोविज्ञान की एक गहरी समझबूझ के साथ इस उपन्यास को बड़ा ही मर्मस्पर्शी और विचार विचार उत्तेजक रूप में प्रस्तुत किया है।
आपका बंटी उपन्यास में manu bhandari ने पति पत्नी के उस संबंध विच्छेद की समस्याओं से जूझता बंटी की उस मार्मिक दशा को बयां किया है। बंटी चाहता है कि अपने माँ और पिता दोनों के साथ, लेकिन उसकी इच्छा कहाँ पूर्ण हो पाती है। एक दूसरे से लड़े नहीं, किंतु ऐसा नहीं हो पाता है और अंततः दोनों का तलाक हो जाता है और बंटी को अपनी माँ के साथ रहना पड़ता है। बंटी के पापा मीरा नामक स्त्री के साथ रहने लगते हैं। यह सब देख शकुन को भी लगता है कि मैं ही क्यों ऐसे उदास जीवन जीऊं जबकि वो मीरा के साथ खुश है। और इस खुशी में कोई ये नहीं देखता कि उनके प्यार की जो पहचान थी बंटी, वो उसका क्या हाल होगा, उसके बालमन पे क्या स्थिति पड़ रही होगी। इसलिए शकुन ने भी डॉक्टर जोशी से विवाह करने का फैसला किया, जिनके पहले से दो बच्चे थे और उनके साथ रहना शुरू कर दिया। बंटी को डॉक्टर जोशी का घर पसंद नहीं आता है। उसकी मम्मी का प्यार अब तीन हिस्सों में बंट जाने से उसे दुख होता है। जब कोई चिड़िया, आपने देखा होगा, जिस घोंसले में जन्म लेती है, जिस परिवेश में पलती बढ़ती है, जब आप उसे थोड़े बड़े होने पे नए घोंसले में रख देते हैं तो उसको जगह रास नहीं आती है और वह कई बार तो अपने प्राण भी त्याग देती है। हम तो मनुष्य हैं, हमारे अंदर तो ज़्यादा संवेदनाएं होती हैं, भावनाएं होती हैं। उसे अपनी पुरानी मम्मी चाहिए थी जो उसके साथ सोती थी, हमेशा वो मम्मी गले में झूलता रहता था। अब वैसा कुछ नहीं था। बंटी की जो इच्छाएं थी उस इच्छाओं को वो प्रकट नहीं कर सकता, वो उस भावनाओं के साथ नहीं जी सकता जैसा कि पहले था वो। तब पश्चात वो अपने पापा को फोन करके कलकत्ता जाने की बात करता है, किंतु वहां भी उसे वैसा माहौल नहीं मिलता जैसा वो जीता था और अपनी सौतेली माँ को वह पूर्णतः अपना नहीं पाता है। अब ऐसी स्थिति में बंटी की स्थिति एक अनाथ बच्चे सी हो गई थी और उसे हॉस्टल की ऐसी अकेली जिंदगी बितानी पड़ती है। उपन्यास में दोनों पक्ष आपको अपने अपने स्थान पर बिल्कुल सही दिखाई दे रहे होंगे, चाहे वो बंटी के पिता हो या फिर बंटी की माँ। लेकिन इन सभी के बीच जो की स्थिति दिखाई देती है वह बंटी की है, जो बहुत ज़्यादा सोचने योग्य है। इनके माता पिता ने तो अपनी खुशी के बारे में सोचा, लेकिन इस खुशी के बीच बंटी की स्थिति क्या होगी उसके बारे में नहीं सोचा गया।
एक ऐसा स्वभाव जो बंटी के ऊपर पड़ रहा होगा और इस मनोभाव के साथ उसका जो जीवन क्रम चलेगा तो वो किस ओर आगे बढ़ेगा, हम आप सभी समझ सकते हैं। यहाँ पर एक माता पिता के स्वार्थी स्वभाव नजर आता है, इसमें त्याग की भावना नहीं है, जो कि अपने बच्चे के लिए एक दूसरे गलतियों को भूल जाए, भूल कर एक नए जीवन की शुरुआत करें। जबकि आपको पता है कि हिंदू धर्म में विवाह एक संस्कार है, जहाँ पर जन्मों जन्मों का बंधन होता है, यहाँ पर आत्माओं का मिलन की बात होती है। इस उपन्यास का उद्देश्य कहीं से भी केवल खंडित विखंडित होते हुए रिश्तों के ताने बाने को नहीं दिखाना है, अपितु यह दिखाने का प्रयास है लेखिका के द्वारा इसकी वजह से जो बंटी जैसे बच्चे हैं उनके ऊपर क्या दुष्प्रभाव पड़ रहा है। तो यही बालमन और इसकी स्थिति का चित्रण mannu bhandari ने बड़ी ही खूबसूरती से अपने इस उपन्यास में किया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। अपने कमेंट्स आप हमें छोड़ सकते हैं। आप मुझसे टेलीग्राम ऐप के माध्यम से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।